सामान्य तौर पे देखा गया है कि एक और दो संतान के बाद दंपति नसबंदी का ऑपरेशन करा लेते हैं, लेकिन किसी कारणवश दोबारा संतान करने की इच्छा जागृत हो जाती है, पर नेचुरली कंसीव नहीं कर पाते हैं, क्योंकि नसबंदी ऑपरेशन के बाद महिला के बीज पुरुष के शुक्राणु से फर्टिलाइज नहीं हो पाते हैं और प्राकृतिक रूप से गर्भधारण नहीं हो पाता है। ऐसे दंपति जिन्होंने नसबंदी करा ली है और दोबारा संतान चाहते हैं, वो नसबंदी खुलवाने का ऑपरेशन करा सकते हैं, परंतु ऐसा देखा गया है कि कुछ दंपतियों में जब ये ऑपरेशन कराने के बाद भी प्राकृतिक रूप से संतान होने की संभावना काफ़ी कम होती है। ऐसे दंपतियों के लिए जिन्होंने नसबंदी करा ली है और दोबारा संतान चाहते हैं, ivf जैसी तकनीक, जिसको टेस्ट ट्यूब baby भी कहते हैं, बहुत लाभदायक हो सकती है। इस तकनीक में नसबंदी का ऑपरेशन खुलाने की भी ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि ट्यूब को बाईपास कर दिया जाता है और fertilization लैब में कराई जाती है। इस तकनीक में महिला को 10 से 12 दिन के लिए इंजेक्शन दिए जाते हैं और बीज बनाए जाते हैं और उचित बेहोशी में इन बीजों को लैब में निकाला जाता है। उसके बाद इन बीजों को पुरुष के शुक्राणु के साथ फर्टिलाइज करा के भ्रूण बनाए जाते हैं और इन भ्रूणों को 3 से 5 दिन तक लैब में अच्छे से देखा जाता है और ग्रो कराया जाता है। फिर स्थिति के अनुसार तीसरे या पाँचवें दिन में महिला के गर्भ में इनको भ्रूणों को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, जिससे गर्भधारण हो सकता है। ivf एक सरल और सफल तकनीक है और इससे ऐसे दंपति जो नसबंदी करा रखी है और फिर से संतान का सुख चाहते हैं, काफ़ी लाभदायक उपचार हो सकता है।